नमस्कार आप सभी का हमारे चैनल एम के जियोतिस उपाय में एक बार फिर्शे स्वागत है मित्रो आज हम बात करेंगे कन्यादान के बारे में कि जन्म कुडली में किन गरहों की स्थिति केशी हो तो पिता को अपने हाथ से कन्यादान नहीं करना चाहिए तो वीडियो को पुरा जरूर देखिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल न भोलिए क्योंकि हम आपके लिए इस चैनल के माध्यम से नई नई जानकारी लेकर के आते हैं और ये जानकारी आपके और आपके चाहने वालों के बहुत काम आने वाली है अब मुख्य टोपिक पे आने से पहले जान लेते हैं कि कन्यादान क्या होता है हिंदु धर्म की साधियों में तमाम रस्म और रिवाजे निभाने के बाद ही विवाह को पूर्ण माना जाता है तब जाकर कन्या और वर पती-पतनी बन पाते हैं विवाह की इन रस्मों में सबसे महत्पुन होता है कन्यादान, कन्यादान कार्थ होता है कन्या का दान्यानिकी, पिता अपने पुत्री का हाथ वर के हाथ में सोपता है और इसके बाद से कन्या की सारी जिम्मिदारियां वर कुनिबानी होती हैं, यह एक बहुत सेंसकार है जि किसी हादसे का शिखार हो गए या भयंकर रोग ने उनको घेर लिया कोई आर्थिक संकट आ गया जिसमें घर जमीन सम निलाम हो गया कभी-कभी तो ऐसा भी सुनने में आता है कि कन्या की विदाय के बाद पिता को हार्ट टेक आया और पिता की प्रत्यू हो गई साइद आपने भी कहीं देखा या सुना होगा एसी ही किसी गटना के बारे में अब प्रसन दिमाग में ये उड़ता है कि ऐसा आखिर क्यों होता है क्योंकि इसके पिछे जोतिशी ये कारण है और आज वहीं कारण में आपको बताने वाला हूँ तो चलिए जानते हैं उस जोतिशी ये कारण के बारे में अगर लड़की की कुणडली में सूर्य पिडित हो जैसे सूर्य के साथ राहू, केतू या सन्य की यूती हो और सूर्य अंसों में कमजोर हो सत्रु राशी में बेठा हो और वहीं सूर्य से राहू, केतु या सन्नी मजबूत अंसम में यूती बना रहे हो या सूर्य पर इन तीनों गरहों में से किसी दो गरहों की दरश्टी हो या सुरिय पाप कर्तिरी दो से पीडित हो और सिंग रासी में भी कोई पाप रभाव हो साथ ही करमेश और भागेश भी पीडित हो जैसे करमेश और भागेश का 6-8-12 भाव में होना या राहू केतु और सनी द्वारा पीडित होना तो पिता को अपने हाथ से कन्यादान नहीं करना चाहिए कन्या की जन्म कुडली में लगन कोई भी हो सकता है मेश से लेकर के मीन परियंत ये मेश लगन की कुडली मेने यहां सिरफ उदाहन के लिए लिए है और अगर कन्या की कुडली में ग्रह स्किति खराब है और गलती से पिता कन्यादान अपने हाथ से कर देता है तो पिता बिमार हो सकता है पिता पर आर्थिक संकट आ सकता है और अगर पिता का लगनेश पिडित हुआ या कमजोर हुआ या 6-8-12 भाव में हुआ तो पिता की मृत्यू भी संभव है अधै आप मेरी बात को मजाक में मत लेना क्योंकि मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं सीरियसली आपको बता रहा हूँ यहां मैं आपको एक बात और बता दूँ कि जन्म कुडली में ग्रेस तितियां जितनी खराब होगी आने वाली समश्या भी उतनी ही बड़ी होगी अब अंत में ध्यान देने वाली बात ये है कि अगर एसी ग्रैस्तिती किसी की कुंडली में बन रही है तो आप कन्यादान लड़की के चाचा से मोसा से या लड़की के मामा से करवा सकते हैं ऐसा करने से किसी अनुहुनी को टाला जा सकता है किसी की जान बचाई जा सकती है तो मित्रो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करो क्या पता आपका एक सेर किसी की जान बचाने में काम्याब हो जाए और किसी की जान बचाने से बड़ा और कोई पुन्य नहीं है तो पुन्य कमाने का ये मोका हाथ से ना जाने दे तो मित्रो आज इस वीडियो में इतना ही और मैं आसा करता हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे कि हमारा आने वाला नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आप देख सके तो हमें तो अब मैं विदा लेता हूँ आपका दिन मंगल मैं हो अगले वीडियो में एक नई जानकर के साथ फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार